हाय फ्रेंड्स, मैं Sarika, welcome back to my channel. Friends देखिए हिबिस्कस के फ्लावर मेरे गार्डन के, जो कि काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग हो कर रहे हैं हिबिस्कस। और इसमें इतने सारे बर्ड्स बने हुए हैं कि रोज़ ही इतनी सारी फ्लावरिंग होती है इनमें और बहुत अच्छे लगते हैं। अभी जो कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई नहीं हुआ है तो इस टाइम पे हिबिस्कस में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती रहती है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम किसी प्लांट के बारे में बात नहीं करेंगे, बल्कि प्लांट के सॉइल के बारे में बात करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स सिंगोनियम और कुछ पौधे हैं जो मैंने स्टैंड में लगा के रखे हुए हैं और उनमें भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो रही है। और कई बार ऐसा होता है कि कुछ पौधों में ग्रोथ रुक जाती है, तो ग्रोथ रुकने का कारण क्या होता है और हम हमें अपने पौधों की मिट्टी को किस तरह से बनानी चाहिए, इसी टॉपिक पे बात करेंगे। वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ये देखिए फ्रेंड्स मनी प्लांट, जो कि ये भी काफ़ी अच्छे से ग्रोथ ले रहा है और कितना घना है आप देख ही सकते हैं। तो अगर हमें अपने गार्डन में पौधों की अच्छी ग्रोथ चाहिए और जो पत्तियाँ वगैरह हैं उन वो चमकदार चाहिए तो उसके लिए इसकी मिट्टी पे विशेष ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मिट्टी जब गमले में होती है तो थोड़ी सी मिट्टी होती है और उससे ही पौधा अपना न्यूट्रिशन लेता रहता है। ये देखिए इसकी मिट्टी को मैंने चेंज किया है। तो जब हम मिट्टी को चेंज कर देते हैं गमले के तो पौधे को नया न्यूट्रिशन मिलता है और पोषण जब पौधे को मिलता है तो पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी करने लग जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुछ पौधों की मिट्टी को चेंज किया है या फिर आप कह सकते हैं कि मिट्टी को मैंने बदल दिया है, रिपोर्ट भी किया है कुछ पौधों को। तो जब हम मिट्टी को बदल देते हैं ना तो मिट्टी में नए तरह के न्यूट्रिशन आते हैं और मिट्टी जो है अच्छे से फर्टाइल हो जाती है, तो पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छी होती है। और जब भी आप मिट्टी को चेंज करें तो जिसमें पुरानी मिट्टी जो रहती है पौधे में उसको पूरा का पूरा ना हटाएँ, बल्कि आधी मिट्टी वही रहने दें और बाकी आप उस दूसरी मिट्टी जब बनाते हैं तो उसमें सैंड, कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट वगैरह आप डाल करके मिट्टी बना सकते हैं। और अगर किसी गमले की मिट्टी में कई सारी सीडलिंग्स लगी हुई हैं तो उन्हें आप ज़रूर रिपोर्ट कर दें, क्योंकि एक ही गमले में अगर एक से ज़्यादा पौधे हो जाते हैं तो वो मिट्टी की एनर्जी को एक साथ लेते हैं और मिट्टी की जो एनर्जी होती है, न्यूट्रिशन होता है, वो ख़त्म हो जाता है। इसलिए आप रिपोर्टिंग ज़रूर कर दें सीडलिंग्स की। यहाँ आप देख सकते हैं कुछ पौधे लगे हुए हैं। सभी पौधों को मैंने अलग-अलग कर दिया है और मिट्टी अगर हम पूरी की पूरी नहीं निकाल सकते पौधे को तो ऊपर की मिट्टी हटा करके उसे आप कंपोस्ट या फर्टिलाइज़र वगैरह उसमें दे सकते हैं।
और अगर आप अभी गर्मी का सीज़न है रोज़ रोज़ तो आप कोई केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं दे सकते, इसलिए आप जो घर में बना हुआ लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है, जैसे वेजिटेबल और फ्रूट के पील का फर्टिलाइज़र, उसे पानी में डाल के आप 24 घंटे के लिए रख दें और उसके बाद हर दो चार दिन में इनमें उसका फर्टिलाइज़र देते रहें तो आपके भी गार्डन में इस तरह की अच्छी से फ्लावरिंग होगी और पौधे भी अच्छे ग्रोथ करेंगे। पौधों में अगर फ्लावरिंग सूख गई हैं तो उन्हें ज़रूर हटा दें, नहीं तो फिर नई नई फ्लावरिंग नहीं ले पाएँगे आप, इसलिए सूखे फ्लावर, सूखी पत्तियाँ हटा दें। अभी जो ठंड ठंड के जितने भी सूखे पौधे होते हैं उनको पूरे आप हटा दीजिए। तो इस तरह से आप मिट्टी, हर गमले की मिट्टी में जो वीड्स वगैरह उगे होते हैं ना, वीड वगैरह को भी हटा दीजिए। कचरा कई बार ऊपर से आ जाता है, उन्हें आप हटाते जाइए। इस तरह से अगर आप अपनी मिट्टी को, पौधे की मिट्टी को कंपोस्ट वगैरह दे के, फर्टिलाइज़र दे करके ऊपर से डाल दें या फिर बदल दें मिट्टी, तो आपके पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो फ्रेंड्स, आप भी अभी अगर ये काम कर सकते हैं तो ज़रूर करिए और पौधे को अपने रिचार्ज कर दीजिए। तो बस फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। बाय।